नमस्कार बच्चों, जय हिंद। कैसे हैं आप लोग? तो बच्चों आज हम class seventh NCERT supplementary reader का चैप्टर नंबर सेकंड डिस्कस करने वाले हैं, जो है bringing up Kari. तो बच्चों इसमें एक हाथी के बच्चे की कहानी है, ठीक है, जिसका नाम कैरी रहता है। तो बच्चों इस चैप्टर के माध्यम से हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि कैरी किस प्रकार का हाथी का बच्चा रहता है, ठीक है, उसके डाइट्स क्या होते हैं, है ना, खाना पीना क्या खाता पीता है और साथ ही साथ वो कैसे बड़े होते हैं, ठीक है, वो और उसके कीपर्स, उसके जो फ्रेंड हैं वो आप देख सकते हैं। यहाँ पे है कैरी और उसके साथ में उसका दोस्त जो एक साथ ही बड़े हो रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो इस चैप्टर में बहुत ही छोटा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं कह सकते इसको, ठीक है। तो इस चैप्टर के माध्यम से हम जानने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार से हाथी का बच्चा और जो ये उसका दोस्त रहता है वो एक बच्चे को डूबने से क्या करते हैं बच्चों, बचाते हैं इस चैप्टर के अंतर्गत, ठीक है। तो चलिए, अगर इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो बच्चों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए चैप्टर को करते हैं स्टार्ट। पॉइंट बाय पॉइंट मैंने कुछ पहले ही हार्ड वर्ड को क्या कर लिया है बच्चों, अंडरलाइन कर लिया है, जिससे कि आपको कोई चीज़ों को समझने में दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। देखिएगा पॉइंट नंबर वन क्या कह रहा है भाई, कह रहा है कि Kari a five month old baby elephant, यानी कैरी है बच्चों हाथी का बच्चा, ठीक है, जो लगभग पाँच वर्ष का है, ठीक है, तो सॉरी पाँच वर्ष का नहीं, पाँच महीने का, ठीक है। तो कैरी जो है वो पाँच महीने का एक छोटा हाथी का बच्चा है। Lives and grow up with his nine years old friend and keeper. जो पाँच महीने का हाथी का बच्चा है बच्चों, वो क्या कर रहा है, अपने मित्र के साथ, ठीक है ना, यानी जो अपने नौ साल का मित्र है और जो रखवाला है, कीपर्स मतलब रखने वाला, उसको पालने वाला, ठीक है बच्चों, वो एक साथ ही रहते हैं, एक साथ ही बड़े लिखे, एक ही साथ क्या होते हैं, बढ़ रहे हैं, ठीक है। ग्रो अप मतलब बढ़ना, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट कह रहा है Kari does not eat much. Kari जो है ज़्यादा नहीं खाता, ठीक है, कैरी जो है ज़्यादा नहीं खाता, just about sixteen kilogram of delicious twig. बच्चों डिलीशियस ट्विग का मतलब होता है स्वादिष्ट टहनियाँ, ट्विग का मतलब टहनी से है, डिलीशियस मतलब स्वादिष्ट, है ना। तो कह रहा है बच्चों कि कैरी ज़्यादा तो नहीं खाता, ठीक है, Kari doesn't eat much, just about sixteen kilogram of a delicious twig a day, यानी कि एक दिन में उसका जो भोजन है बच्चों वो सोलह किलोग्राम जो बेस्ट या स्वादिष्ट टहनियाँ हैं वो हैं, ठीक है। आगे कह रहा है प्लेफुल एंड सेंसिटिव, यहाँ पे प्लेफुल का मतलब है प्लेयर्स से, ठीक है ना, प्लेयर्स, और प्लेयर्स का मतलब क्या होता है बच्चों, खिलाड़ी, ठीक है। और सेंसिटिव का मतलब भावुक से लेंगे हम, भावुक क्या हो जाएगा बच्चों, भावुक, ठीक है। तो कह रहा है कि जो खिलाड़ी है और जो भावुक है, ठीक है ना, कैरी सेव्स अ बॉय, यानी कि खिलाड़ी और भावुक कैरी एक बच्चे को क्या करते हैं, डूबने से बच्चों बचाते हैं, ठीक है। यानी जो भावुक और खिलाड़ी का नाम दिया गया है बच्चों, ये कहीं ना कहीं वही नौ साल का बच्चा है जो एक लड़के को डूबने से बचाते हैं, वो और हाथी मिल करके, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, इस स्टोरी को क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट कर लेता हूँ। चलिए, कह रहा है Kari the elephant was five months old, यानी कैरी जो एक हाथी का बच्चा रहता है जिसकी उम्र लगभग पाँच महीने की होती है। He was given to me to take care of, यानी कि मुझे अवसर मिलता है, मुझे यह अवसर मिलता है क्या करने का, उसका देखभाल करने का मुझे अवसर मिलता है, ठीक है। I was nine years old, मेरी उम्र कितनी रहती है बच्चों, नौ वर्ष रहती है, ठीक है। तो मैं लगभग नौ साल का था। And I could reach his back if I stood on tiptoe, यानी कि जब मैं अपने एड़ी पर या एड़ी या पंजे के बल खड़ा होता था तब मैं उसके बैक यानी कि हम कह सकते हैं कि उसकी कमर तक ही पहुंच पाता था जब मैं अपने पंजों के बल खड़ा होता था, ठीक है। वो इतना लंबा था। कौन? हाथी का बच्चा यानी कैरी, ठीक है बच्चों। आगे कह रहा है कि he seemed to remain that high for near nearly two years. कह रहा है बच्चों कि वह इतना ज़्यादा था बड़ा, ठीक है, he seemed to remain that high for nearly, वो इतना लंबा था, इतना ऊंचा था कि जैसे मानो वो दो साल का हाथी का बच्चा हो, ऐसा वो लग रहा था, उसकी ऊंचाई इतनी ज़्यादा थी, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा। आगे कह रहा है कि वी ग्रू टुगेदर, हम एक साथ ही बड़े हो रहे थे, ठीक है। That is probably why I have found out just how tall he was, ठीक है। तो हम एक साथ ही चूंकि बड़े हो रहे थे, ठीक है, तो इसलिए शायद मैं कभी मुझे नहीं लगा, ठीक है, I never found out just how tall he was, मुझे ऐसा बिल्कुल कभी नहीं लगा, ठीक है, कि वह कितना लंबा था। आगे कह रहा है कि he lived in a pavilion. बच्चों पवेलियन का मतलब यहाँ पे एक मंडप से है, ठीक है, मंडप रहने का स्थान, किसका, हाथी का। जैसे अस्तबल में कौन रहता है भाई, हर्ष, घोड़ा रहता है, ठीक है। उसी तरीके से पवेलियन में कौन रहता है, यहाँ पे हाथी का बच्चा रहता है। तो पवेलियन से तात्पर्य बच्चों यहाँ से मंडप से है। तो आगे कह रहा है कि वो एक रहता है कहाँ पे, मंडप में रहता है, ठीक है। कौन, हाथी का बच्चा। अंडर अ थैच्ड, थैच्ड का मतलब क्या हो जाएगा बच्चों, छप्पर। थैच्ड का मतलब क्या हो जाएगा, छप्पर, है ना। तो कह रहे हैं कि under a thatched roof which rested on thick trees stumps so that it could not fall in when Kari bumped against the poles as he moved about. कह रहा है बच्चों कि जब वो एक मंडप में रहता है तो उसकी जो छप्पर रहती है, ठीक है ना, उसके ठीक छत के नीचे ही वो ट्री स्टम्प, एक पेड़ से जो है उस पर सपोर्ट वगैरह लगाया रहता है जिससे कि वह गिरे ना। That it could not fall when it Kari bumped against the poles as he moved out, जब उसके चारों तरफ वो चक्कर लगाता है तो वो ना गिरे, इसके लिए वो पेड़ पे सपोर्ट दिया गया रहता है, ठीक है, उसके पवेलियन का यानी मंडप का, ठीक है बच्चों। चलिए उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ रहा होगा, तो लाइक करते रहना है, शेयर करते रहना है। आगे देखिएगा, कह रहा है कि one of the first thing, यानी कि one of the first thing कह रहा है बच्चों कि पहली चीज़, क्या चीज़, पहली चीज़ Kari did was to save the life for a boy, यानी कि उसने एक लड़के की जान बचानी थी, ठीक है ना। पहली बात क्या थी भाई कि one of the first thing, पहली बात Kari did was to save the life of a boy, Kari ने एक बच्चे की जान बचाई भाई, ठीक है। Kari did not eat much, Kari बहुत ज़्यादा खाना नहीं खाता है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा नहीं चबाया कोई चीज़ को, नहीं खाया। But he nevertheless needed forty pound of twig a day, लेकिन या चालीस पाउंड टहनियों की आवश्यकता उसको प्रतिदिन होती थी बच्चों। एक बार फिर से मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ, Kari did, Kari did not eat much, Kari बहुत ज़्यादा नहीं खाता था, ठीक है, बट लेकिन ही नेवरदलेस नीडेड फोर्टी पाउंड, उसे ज़रूरत होती थी चालीस पाउंड टहनियों की एक दिन में, ठीक है, to chew and play with, यानी कि वह उसे क्या करता था, चबाता था और खेलने के लिए, मतलब खेलने के लिए और खाने या चबाने के लिए उसे एक दिन में चालीस पाउंड टहनियों की ज़रूरत पड़ती थी, ठीक है। आगे कह रहा बच्चों, एवरी डे प्रत्येक दिन, I use to take him to the river in the morning, यानी बच्चों कह रहा है कि मैं उसे प्रत्येक दिन है ना नहलाने के लिए नदी लेकर जाता था, ठीक है। आगे कह रहा है ही, चूंकि आपको पता है बच्चों कि जो हाथी होता है ना वो नहाने का बहुत बड़ा शौकीन होता है, ठीक है। He would lie down on the sand bank while I rubbed him with the clean sand of the river for an hour. कह रहा बच्चों कि वह किनारे पर लेट जाता था, जब मैं उसे नदी पर लेकर जाता था, ही वुड लाई डाउन, वह लेट जाता था, ऑन the sand bank, कहाँ पर, नदी के किनारे पर, रेत में वो लेट जाता था बच्चों। While I rubbed him with the clean sand of the river for an hour, और मैं क्या करता था भाई, जब वो लेटा रहता था तो मैं रेत जो था, ठीक है, वो एक घंटे तक उस पर रगड़ता रहता था, ठीक है। आफ्टर that, इसके बाद he would lie in the water for a long time, और इसके बाद वो लंबे समय तक पानी में लेटा रहता था। He would lie in the water for a long time, बच्चों कह रहा है इसके बाद रेत पे तो वो लेटा ही रहता था नो डाउट, लेकिन इसके बाद वो कहाँ लेटा रहता था, पानी में वो लेटा रहता था, ठीक है। पानी चूंकि कम रहा होगा पानी का लेवल इसलिए शायद, ठीक है। On coming out his skin would be shining like ebony, कह रहा बच्चों कि जब एबोनी का मतलब आबनूस का पेड़, शाइनिंग मतलब चमक रहा था, है ना, तो जब वो बाहर आता था ना तो उसका जो शरीर था बच्चों वो आबनूस के तरह चमकने लगता था। एंड ही वुड सिक्वल, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, सिक्वल आप देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं बच्चों, कैरी और उसका जो मित्र है, उसका जो साथी है, वो एक साथ ही बड़े हो रहे हैं, है ना। ये इशारे कर रहा है, खड़े हो रहा है, है ना। जैसे कि मैंने ऊपर बताया कि जब ये अपने पंजों के बल खड़ा होता था तो उसके कमर तक ही पहुंच पाता था, ये इशारे में दिखाया गया है यहाँ पे पिक्चर में। चलिए आगे देखिएगा, आगे क्या कह रहा है कि सिक्वल, सिक्वल हमने ऊपर पढ़े थे, इसका मतलब होता है बच्चों चिल्लाना, ठीक है। तो squeal with pleasure as I rubbed water down his back, कह रहा है बच्चों कि जब मैं, ठीक है ना, पानी में उसकी कमर को रगड़ता था, ठीक है, वाटर डाउन his back, जब उसकी कमर को मैं रगड़ता था पानी में तो वो खुशी के मारे चिल्लाता था। Then I would take him by the ear, ear, ठीक है ना बच्चों। तो कह रहे हैं कि तब मैं उसे कान से पकड़ता था, तब मैं उसे कान से पकड़ता था। रीज़न क्या है, क्योंकि कान से उसको कंट्रोल किया जा सकता था। आपने देखा ही होगा हाथी को इसलिए ईजिली जो है उसके जो रखने वाले होते हैं, ठीक है, उसको हाथ, अ, अ, कान पकड़ के ही कंट्रोल करते हैं, नियंत्रित करते हैं, ठीक है। Because that is the easiest way to lead an elephant, क्यों? क्योंकि किसी हाथी को आगे बढ़ाने के लिए, ठीक है, उसको लीड करने के लिए, अ, जो है सबसे आसान तरीका था उसके कान को पकड़ना, ठीक है। And leave him on the edge of the jungle, और मैं उसे छोड़ देता था जंगल के किनारे पर, ठीक है। While I went into the forest to get some luscious twig for his dinner, और मैं उसे छोड़ देता था कहाँ पे, जंगल के किनारे पे, ठीक है, और मैं उसके रात्रि के भोजन को इकट्ठा करने के लिए, ठीक है, सुस्वादित टहनियाँ, ठीक है बच्चों, लुशियस मतलब बहुत ही, अ, स्वादिष्ट, डिलीशियस, ओके, अ, रात के भोजन के लिए सुस्वादिष्ट टहनियाँ इकट्ठा करने के लिए चला जाता था उसको जंगल के किनारे छोड़कर, ठीक है। One has to, one has to have a very sharp thatched, hatched, ठीक है, to cut down this twig, कह रहा है बच्चों कि इन टहनियों को काटने के लिए, ठीक है ना, मुझे किसी धारदार या तेज हथियार की जरूरत पड़ती थी, ठीक है, वेरी शार्प हैच्ड, यानी कि इसका मतलब यह है ना, छोटी मोटी स्मॉल आप एक समझ सकते हैं, इसका मतलब क्या है, छोटी सी कुल्हाड़ी, तो धारदार कुल्हाड़ी की आवश्यकता पड़ती थी उस टहनियों को काटने के लिए, ठीक है। आगे कह रहा है कि it takes half an hour to sharpen the hatchet because if a twig is mutilated an elephant will not touch it. ध्यान दीजिएगा बाबू, कह रहा है कि कुल्हाड़ी को धारदार बनाने में ही आधा घंटा लग जाता था। लिख रहा है ना, it takes half an hour to sharpen, यानी कि कुल्हाड़ी को तेज करने में, उसके धार को लगाने में लगभग आधे घंटे लग जाते थे। क्यों? क्योंकि जब टहनियाँ क्षतिग्रस्त हो जाती थी, ठीक है, मटिलेटेड यानी उसमें कीचड़ वगैरह लग जाते थे, तो हाथी उसको छूता तक नहीं था। अब मान लीजिए अच्छी टहनियाँ रहेगी, पेड़ अच्छे रहेंगे, पौधे अच्छे रहेंगे, तभी तो हाथी खाएगा ना, अब गंदा चीज़ थोड़े ना खाएगा, है ना। आगे कह रहा है कि उसको छूता भी नहीं था, ठीक है। आगे कह रहा है कि टच भी नहीं करता था। It was not an easy job to get twig and saplings for Kari. कह रहा है बच्चों कि कैरी के लिए छोटे पौधों और टहनियों को इकट्ठा करना कोई आसान काम नहीं था, ठीक है। आगे कह रहा है कि I had to climb all kind of trees to get the most delicate and tender twig. कह रहा है बच्चों कि मुझे लगभग सभी प्रकार के पेड़ों पर चढ़ना पड़ता था मुलायम टहनियों को काटने के लिए। डेलिकेट मतलब नाजुक या कोमल टहनियों को काटने के लिए मुझे ऑल काइंड ऑफ ट्रीज, मुझे हर प्रकार के पेड़ पर चढ़ना पड़ता था, ठीक है। As he was very fond of the young branches of the banyan tree which grows like a cathedral of leaf and branches, I was gathering some of his spring day in March when I suddenly heard Kari calling to me in the distance. कह रहा बच्चों कि वो बहुत ही शौकीन था स्वादिष्ट टहनियों को खाने में उसे बड़ा मजा आता था बनियान ट्री के, ठीक है। Which grows like a cathedral of leaf and branches. कह रहा बच्चों कि जो गिरजा कैथेड्रल यानी कि जो गिरजा की शाखाओं पर उगती थी उसको खाना उसे बड़ा मजा आता था, ठीक है। I was gathering some of the spring day in March, और मैं उसे इकट्ठा करता था। कब? मैं उसे इकट्ठा करता था कब? मार्च में, बसंत के मौसम में। कह रहा बच्चों स्प्रिंग डे बसंत के मौसम में, किस महीने में? मार्च में। तो मार्च में बसंत महीने में जो है यहाँ ऐसा लिखा हुआ है इकट्ठा करता था, ठीक है। When I suddenly here, तब मैंने अचानक से सुना कैरी को चिल्लाने की आवाज़ कुछ दूरी पर से, ठीक है। As he was still very young, ठीक है। अब चूंकि वो एक हाथी के बच्चे से ज़्यादा कुछ नहीं था, ठीक है, तो the call was more like that of a baby than an elephant. कह रहा है बच्चों कि वो एक हाथी से ज़्यादा बच्चा जैसा लगता था, तो मुझे उसकी आवाज़ ऐसे आ रही थी जब वो चिल्लाया, ठीक है। I thought, मैंने सोचा, समबडी वॉज हर्टिंग, यानी मुझे लगा, मैंने सोचा कि उसे कोई नुकसान पहुंचा रहा है, चोट पहुंचा रहा है बच्चों, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि so I came down from the trees, और मैं अचानक से भाई पेड़ से नीचे उतरा, ठीक है, पेड़ से नीचे उतरा, एंड रन वेरी फास्ट, और बहुत तेजी से दौड़ पड़ा, to the edge of the forest where I had left him, और उस नदी, उस जंगल के किनारे दौड़ पड़ा बच्चों जहां पर मैं उसे छोड़ा था। But he was not there, लेकिन वह वहां मौजूद नहीं था, वहां था ही नहीं। I looked all over, मैंने हर तरफ ढूंढा उसे, but he, but I could not find him, लेकिन मैं उसे नहीं ढूंढ पाया। मैंने उसे हर तरफ देखा लेकिन मैं उसे पा न सका, मैं उसे ढूंढ न सका, ठीक है बच्चों। आगे ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि I went near the edge of the water, ठीक है, मैं पानी के किनारे पर गया, and I saw a black something struggling above its surface. मैं जब पानी के किनारे पर गया बच्चों तो मैंने देखा कि कुछ काला सा पानी की सतह पर संघर्ष कर, कर रहा है। मैंने क्या देखा? I saw a black something, मैंने कुछ काली चीज़ देखी, स्ट्रगलिंग एबव इट्स सरफेस, जो सतह पर संघर्ष कर रही थी। स्ट्रगलिंग that means संघर्ष करना, सतह, सरफेस का मतलब क्या होता है बच्चों? सतह। Then it rose higher and it was the trunk of my elephant, ठीक है बच्चों। और क्या मैंने देखा, तब जब वो ऊपर उठा तो मैंने देखा कि यह हाथी के सूंड के समान था। जब यह ऊपर उठा, लिखा ना कि देन इट रोज हायर, जब वो ऊपर उठा तो मैंने देखा कि हाथी के सूंड के समान है। I thought, मैंने सोचा, ही वाज ड्राइंग, मैंने सोचा कि मुझे लगा कि हाथी डूब रहा था, ये वह डूब रहा था, ठीक है। I was helpless, मैं असहाय था। हेल्पलेस that means असहाय, सहायताहीन, ठीक है। मैं असहाय था बिकॉज, क्योंकि I could not jump into the water, क्यों? क्योंकि मैं पानी में नहीं कूद सकता था बच्चों, इसलिए मैं क्या था? असहाय था, ठीक है। आगे कह रहा है and save the 400 pound of him since he was much higher than, much higher than I. कह रहा है बच्चों चूंकि वो 400 पाउंड का वजनीय था, या उसको जो वजन था बच्चों काफ़ी चार, मतलब 400 पाउंड काफ़ी ज़्यादा वजन हो जाएगा देन आई, मेरी तुलना में, वो कह रहा है, इसलिए मैं कूद न सका पानी में। But I saw his back raise above the water and the moment he cut my eye, ठीक है, लेकिन मैंने देखा कि वह मुझसे काफ़ी ऊंचा था, ठीक है, तो उसकी कमर को ऊपर उठते हुए मैंने देखा, ठीक है। The water and the moment cut down my, मैंने आंखें, यानी मेरी जो आंखें थी बच्चों, मेरी आंखों से मैं ये देख पा रहा था कि उसकी कमर जो है ऊपर की ओर उठ रही है, ठीक है। He began to trumpet and struggle up to the shore, shore that means किनारा, तो वह किनारे पर जो है बच्चों आने का प्रयास कर रहा था, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, then still trumpeting he pushed me into the water and as I fell into the stream I saw a boy laying flat on the bottom of the river, ठीक है। तब उसने मेरे को क्या किया, पुश किया, उसने मुझे को पुश किया, ठीक है, तब धक्का दे दिया उसने मुझे, ठीक है। और मैं क्या किया भाई, धारा में गिर गया, है ना। I fell into the water, मैंने पानी की या जल की मुख्य धारा में, नदी की मुख्य धारा में गिर गया। आई सा बॉय, मैंने देखा एक बच्चे को, लेइंग लेटे हुए, flat on the bottom of the river, यानी कि मैंने एक लड़के को देखा जो पूरी तरीके से सतह पर था नदी के, ठीक है। He had not altogether touched the bottom but but was somewhat afloat. मैंने तो क्या देखा कि भाई थोड़ा बहुत ही वह जो है बह रहा था। मैंने एक लड़के को देखा, ठीक है, कि वह पानी के ऊपर थोड़ा बहुत तैर रहा है, ठीक है। I came to the surface of the water to take my breath, और मैं पानी के ऊपर आया सांस लेने के लिए, ब्रेथ यानी कि सांस लेने के लिए। And there Kari was standing, और वहीं पर कौन खड़ा था? वहीं पर खड़ा था कौन? कैरी खड़ा था भाई, ठीक है। आगे देखिएगा, his feet planted in the in the sand bank. तो बच्चों उसका जो पैर था, फीट, उसका जो पैर था बच्चों वो कहाँ था? बालू के रेत में था। एंड his trunk, और उसका जो सूंड था बच्चों, ठीक है, stretched out like a hand is waiting for mine. तो उसका जो सूंड था बच्चों वह जो था मानो इस प्रकार से वो खड़ा था, इंतजार कर रहा था जैसे मानो किसी व्यक्ति के हाथ हो, मेरे इंतजार में वो खड़ा हो, ठीक है। आई डाइव्ड डाउन अगेन, मैंने नीचे फिर से डुबकी लगाई, डाइव का मतलब डुबकी लगाना है, ठीक है। And pulled the body of the drowning boy to the surface but not being a good swimmer, चूँकि मैं बहुत अच्छा तैराक नहीं था, ठीक है, तैर नहीं सकता था, इसलिए मैं उस लड़के को ऊपर नहीं ला पाया, ठीक है। I could not swim, मैं तैर नहीं सकता था। Ashore and the slow current was already dragging me down, और चूँकि जो धारा थी, धीमी बहाव थी, धीमी धारा थी, वह मुझे खींचे जा रही थी, है ना। नदी की जो धारा थी बच्चों, पानी का जो बहाव था वह खींचे ही जा रहा था, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे क्या कह रहा है कि seeing us drift by in the current, Kari, who was usually slow and ponderous, suddenly darted down like a hawk and came halfway into the water where I saw him stretch out his trunk again. बच्चों कह रहा है कि मैंने, ठीक है ना, ध्यान से समझिएगा, seeing us drift by in the current, चूंकि बहाव में था मैं पानी के, तो इसलिए मैंने खुद को समझाते हुए कहा, कैरी who was usually, जो कैरी था ना वो सामान्य रूप से, ठीक है ना, स्लो एंड पोंडरस, धीमा था और मेहनती था, है ना, लेबोरियस था बच्चों, तो धीमा था और काफ़ी मेहनती था। और मैंने अचानक से एक हॉक पक्षी की, लाइक हॉक, हॉक का मतलब क्या होता है, हॉक पक्षी होता है बच्चों एक, ठीक है, जैसे एक गल वल्चर स्पैरो उसी तरीके से, ठीक है ना। तो आगे कह रहा है कि मैंने एक हॉक पक्षी के समान ही क्या करा, व्यवहार किया, ठीक है। And came half way into the water, और आधे अधूरे पानी से क्या आया, बाहर आया, ठीक है, आधा रह गया पानी में, वहां पे बाहर आया, ठीक है। आगे कह रहा है I saw him stretch out his trunk again, तभी मैंने देखा कि वह सूंड जो है फैलाया हुआ है, ठीक है। I raised up my hand, मैंने हाथ को उठाया, टू कैच, पकड़ने के लिए, ईट उसको, एंड ईट स्लिप्ड, और क्या हो गया, मैं फिसल गया भाई, मैं फिर से फिसल गया या यह फिर से फिसल गया, ठीक है। I found myself going under the water again मैंने फिर से पाया कि मैं पानी के नीचे क्या हो गया हूँ, बहकर जा रहा हूँ, ठीक है, नदी की गहराई में जा रहा हूँ, ऐसा मुझे लगा। बट लेकिन प्यारे बच्चों आप ये तस्वीर देख सकते हैं सुनहरे कैरी का, और उसका जो है आप देख सकते हैं उसका जो मित्र है, साथी है, जो नौ वर्ष का रहता है, और कैरी लगभग जो कि पाँच महीने का रहता है बच्चों, और ये अनजान सा लड़का जिसको दोनों लोग मिलकर बचाने का काम कर रहे हैं, ठीक है। चलिए बच्चों आगे देखिएगा, आगे कह रहा है बट दिस टाइम, लेकिन इस समय, लेकिन इस समय आई फाउंड दैट, मैंने पाया the water was not very deep, मैंने पाया कि पानी अब गहरा नहीं है, ठीक है। सो, इसलिए आई सेंक, मैं डूब गया, to the bottom of the river, यानी एकदम तल में चला गया, ठीक है, नीचे वाले स्तर पे चला गया। And doubled my feet under me and then suddenly kicked the river bed and so shoot upward like an arrow. बच्चों क्या होता है, पानी में जब कभी आप डूब रहे होते हैं तो आप पैर से किक मारिएगा ना नीचे तो आप ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। तो उसी तरीके से ये कह रहा है कि मैंने पैर से क्या करा, एक जोर से किक मारी और मैं ऊपर आने का प्रयास किया, लाइक एरो, एकदम तीर के समान, ठीक है। In spite of the fact that I was holding the drowning boy with my hand, और मैंने पाया, ठीक है, मैंने पाया कि मैंने उस लड़के को क्या कर लिया है, सेव कर लिया है, बचा लिया है, ठीक है। मैंने हाथ से उस लड़के को पकड़ रखा था। As my body rose above the water, और मैं अपने शरीर को या पानी में मेरा शरीर ऊपर की ओर आ रहा था। I felt, मैंने महसूस किया, अ लॉशो, अ लॉशो, ठीक है बच्चों, लॉशो का क्या मतलब है अभी समझेंगे। I felt a lasso around my neck, मैंने महसूस किया, ठीक है ना, कि मेरे गर्दन के आसपास, ठीक है ना, क्या लगा हुआ है, कुछ लगा हुआ था बच्चों, ठीक है, मेरी गर्दन के ऊपर मैंने कुछ महसूस किया, ठीक है। I thought, मैंने सोचा, सॉरी दिस प्रिंटेड, मैं डर गया या ये चीज़ मुझे डरा गई, ठीक है। I thought, मैंने सोचा, some water animal was going to swallow me, यानी कि कोई जो जा, ज, जानवर है, ठीक है ना, पानी का, वो मुझे निगल ही जाएगा, ठीक है। I heard Kari squealing, squealing मतलब चिल्लाना, ठीक है, आवाज़। तो मैंने कैरी की आवाज़ तभी सुनी। And I knew it was his trunk about my neck, और तब मैं जान गया यह कैरी का सूंड है जो मेरे गर्दन के आसपास है। He pulled us both ashore, pulled मतलब खींचना किनारे पर, दोनों को, बोथ का मतलब क्या होता है बच्चों, दोनों को। तो वो हम दोनों को क्या कर रहा है, किनारे की ओर खींचने का प्रयास कर रहा है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं ये कैरी है और ये एक हाथ से उसको पकड़ा हुआ है और इसकी गर्दन पे क्या है बच्चों, उसकी सूंड है, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा। अब अगले सीन में हम लोग क्या पढ़ेंगे, ध्यान दीजिए, अगले सीन में पढ़ेंगे कि पॉइंट नंबर पहला, Kari becomes fond of ripe bananas. अब कैरी अचानक से क्या हो जाता है, पके केले का शौकीन हो जाता है, ठीक है। पॉइंट नंबर दूसरा, he believes in self help much to the discomfort of his friend, यानी कि वह अपना काम स्वयं करने में विश्वास रखता था, ठीक है बच्चों, वह अपना काम स्वयं करने में विश्वास रखता था, ठीक है। क्यों? क्योंकि अपने मित्र को ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहता था। लिखा ना कि much to discomfort of his friend, यानी कि परेशानी नहीं बढ़ाना चाहता था अपने फ्रेंड की बच्चों, ठीक है, इसलिए अपने ज़्यादातर काम स्वयं ही कर लिया करता था। कौन? कैरी बच्चों। कौन कर लिया करता था? कैरी। अगला पॉइंट कह रहा है, with quiet dignity Kari accepts the chiding he knows he deserves. कह रहा बच्चों, चूंकि जो क्वाइट डिग्निटी है यानी जो शांत गौरव है, उसके साथ कैरी जो है डांट को स्वीकार कर लेता था, चीडिंग यानी कि डांट को डिजर्व कर लेता था, स्वीकार कर लेता था अगर उसमें कोई गलती होती तो, ठीक है। चलिए तो देखिएगा ध्यान से, आगे पढ़ने का प्रयास करेंगे हम लोग, समझने का। कह रहा बच्चों कि Kari was like a baby, चूंकि कैरी जो था एक बच्चे के समान था, he had to be trained, तो उसे प्रशिक्षण दिया जाता था, उसे सिखाया जाता था, to be good, and if you did not tell him when he was naughty he was up to more mischief than ever. Mischief मतलब शरारती बच्चों, ठीक है। तो कह रहा है यदि उसे नहीं सिखाया जाता और वो नहीं आ, मतलब सीख पाता तो काफ़ी ज़्यादा नॉटी हो जाता, यानी शैतान हो जाता, शरारती हो जाता पहले से, इसलिए उसे ट्रेंड किया जाता था अच्छी चीज़ों के लिए, ठीक है बच्चों। आगे कह रहा है कि फॉर इंटेंस वन डे, यानी कि हम उदाहरण के लिए मान लें कि एक दिन somebody gave him some bananas to eat. अब हम मान लें कि एक दिन किसी ने उसे खाने के लिए क्या दे दिए, केले दे दिए, ठीक है। वेरी सुन, तो बहुत जल्द ही, he developed a great love for ripe bananas, तो उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आने लगे पके केले, ठीक है, क्योंकि वो सीख रहा था ना। We use to keep large plate of fruit on a table near a window in the dining room. कह रहा बच्चों कि खिड़की के पास एक मेज पर रखी बड़ा सा टेबल, बड़ा सा टेबल पे बड़ा सा प्लेट रखा हुआ था, ठीक है, तस्तरी, प्लेट्स का मतलब तस्तरी होता है, तो उस पर केले रखे हुए थे, ठीक है, ऐसा रखा होता था, हर बार की बात है, डाइनिंग टेबल पे, डाइनिंग रूम में, ठीक है। वन डे, एक दिन, all the bananas on that table disappeared. अचानक से क्या हुआ कि गायब हो गया सभी के सभी केले, ठीक है, जो रखा हुआ था उस डाइनिंग रूम में टेबल पे, तो अचानक से गायब हो गए, ठीक। आगे कह रहा है कि My family यानी जो मेरा परिवार था, blame the servants for, blame मतलब क्या लगाना, दोषी ठहरा देना बच्चों, ठीक है। तो जो घर के पूरे सदस्य थे वो दोषी ठहराने लगे किसको, सर्वेंट्स को, नौकरों को, for eating all the fruit in the house, कि घर के सारे जो फल हैं वो नौकर ही खा गए हैं, ऐसा ब्लेम करने लगे वो, ठीक। आगे ध्यान दीजिए, आगे कह रहा है कि अ फ्यू डेज लेटर, कुछ दिनों के बाद, द फ्रूट डिसअपियर्ड अगेन, फिर से फल क्या हो गए भाई, गायब हो गए, ठीक। दिस टाइम, इस बार, the blame was put on me, इस बार नौकर पर नहीं ब्लेम लगा, इस बार ब्लेम मेरे ऊपर लग गया, ठीक है। And I knew I had not done, और चूंकि मुझे पता था कि मैंने फल नहीं खाए हैं भाई, ठीक है। It made me very angry, और मुझे इससे बहुत क्रोध आया, with my parents and the servant for I was sure they had taken all the fruit. मुझे लगता था कि, है ना, मुझे इसे लगता था माता पिता को कि भाई कहीं ना कहीं ये जो फल है मैंने ही चुराया है, मैंने ही खाया है, ठीक है। तो इसलिए मेरे जो परिवार वाले थे वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो गए थे मेरे से, ठीक है। मुझे लगता था ये ऐसा वो कह रहा है जो उसका मित्र है, ठीक है, चूँकि इसे पता था कि उसने ऐसा कुछ किया नहीं है, ठीक है। The next time the fruit disappeared, फिर से फल गायब हो गए। I found a banana all smashed, मैंने पाया कि सारे जो फल थे भाई गायब हो गए हैं, ठीक है। All smashed up in Kari's pavilion, और मुझे लगा, ठीक है ना, स्मेश्ड मतलब कुचला हुआ, फेंका हुआ, पवेलियन मंडप में यानी रहने का स्थान, तंबू, ठीक है, ऐसा कुछ। तो मैंने पाया कि बनानास का जो छिलका वगैरह था बच्चों, वो उस मंडप में या उस तंबू में पड़ा हुआ था जहाँ कैरी रहा करता था, ठीक है। This surprised me very much, और यह देखकर मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया, ठीक है। For I had never seen fruit there and as you know he had always live on twig, क्योंकि मुझे पता था कि वो केवल टहनियाँ ही खाया करता था, ठीक है। और इससे पहले भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ कि स्वादिष्ट टहनियाँ खाया करता था, तो थोड़ी ना इसको पता रहेगा कि वो केले भी खाता है, ठीक है, इसलिए बहुत ज़्यादा सरप्राइज हो गया था, ठीक है। आगे कह रहा है कि नेक्स्ट डे, अगले दिन, while I was sitting in the dining room, जब मैं डाइनिंग रूम में बैठा हुआ था बच्चों, ठीक है, wondering whether I should take some fruit from the table, तो मैंने देखा कि कोई चीज़, ठीक है ना, क्या हो गई है, ले जा रही है सारे के सारे फल को, ठीक है। देखिए आप देख सकते हैं ये है उसका दोस्त नौ साल का, ये कैरी का सूंड इधर से निकाला खिड़की के माध्यम से, ये डाइनिंग रूम है और सारी फल की थाली से या तस्तरी से क्या ले गया है, फल लेकर चला गया, डेट मीन्स उसके बनानाज लेके चले गए, ठीक है। आगे ध्यान दीजिए, विदाउट माय पेरेंट्स परमिशन, यानी कि कौन है भाई जो आ, फल के मेज से या थाली से ही फल उठा ले जा रहा है बिना मेरे पिता की अनुमति से या माता पिता की अनुमति से, ठीक है। आगे कह रहा है कि अ लॉन्ग ब्लैक थिंग, कोई काली लंबी चीज़, ठीक है ना, कोई लंबी काली चीज़ जो है, मानो वो सांप हो, वेरी मच लाइक स्नेक, बिल्कुल सांप के समान, सडनली केम, अचानक से आई, थ्रू द विंडो, किसके माध्यम से, खिड़की के माध्यम से, एंड डिसअपियर्ड, और गायब हो गई, विथ ऑल द बनानाज, पूरे बनाना को लेकर ही गायब हो गई भाई। तो काफ़ी कमाल हो गया है ना। आगे देखिएगा, कह रहा है कि I was very much frightened because I had never seen snake eat bananas, और मैं बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया बच्चों, क्यों? क्योंकि मैं नहीं जानता था, मैंने नहीं सुना है या सुना था कि केला भी क्या करता है, सांप खाता है, ऐसा कुछ, ठीक। And I thought it must be terrible, terrible मतलब भयानक, खतरनाक, snake that would sneak in and take fruit. मैंने नहीं सुना था कि सांप भी क्या करता है, केले खाता है, तो मैं डर गया कि बहुत ही खतरनाक सांप होगा, ठीक है ना, जो कि अंदर आकर ही क्या कर गया है, फल लेकर चला गया है। I crept out of the room, मैं निकला धीरे धीरे, क्रेप्ट मतलब रेंग कर, धीरे धीरे, स्लोली स्लोली आउट हो गया, बाहर चला गया, तो कमरे से धीरे धीरे बाहर निकला, ठीक है। आगे कह रहा है विथ ग्रेट फियर, काफ़ी डर रहा था मैं, in my heart run out of the house, यानी घर से बाहर आया, ठीक है। और आगे क्या कह रहा है कि feeling sure that the snake would came back into the house, मुझे डर था कि सांप भी कहीं ना कहीं मेरे पीछे आएगा, ठीक। Eat all the fruit and kill all of us, और फल को खाने के बाद वो हम सबको मार डालेगा, फल तो खाएगा ही, उसके बाद हम सबको मार डालेगा, मुझे इसका डर था बहुत ही ज़्यादा, ऐसा वो कह रहा है। आगे कह रहा है बच्चों, एज आई वेंट आउट, जैसे ही मैं बाहर निकला, ठीक है ना, जैसे ही मैं बाहर निकला, आई सा कैरीज बैक, तभी मैंने कैरी की पीठ को देखा, disappearing in the direction of the pavilion, कहाँ पर, उस मंडप की तरफ गया और गायब ही हो गया, उस तंबू की तरफ गया जहाँ वो रहता था और गायब ही हो गया। And I was so frightened, और मैं बहुत ही ज़्यादा घबरा गया, डर गया, ठीक है, दैट कि I wanted his company to cheer me up, मुझे जो है काफ़ी ज़्यादा उसके साथ रहने में मज़ा आता था, लेकिन उसके साथ की बहुत ज़्यादा आवश्यकता थी, क्योंकि वो डरा हुआ था कि सांप तो केला खा गया, अब आएगा, अब हम सबको मार डालेगा, ठीक है। तो मुझे उसकी कंपनी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इस समय, ठीक है बच्चों। आई रन आफ्टर हिम, मैं उसके ठीक पीछे दौड़ा, ठीक है, भागा, इनटू द पवेलियन, मंडप के, मंडप में, and I found him him there eating bananas, मैंने उसे पाया, मैंने उसे देखा कि वो केले खा रहा है भाई। I stood still in astonishment, ठीक है, मैं बहुत ही ज़्यादा आश्चर्यचकित हो गया, ठीक है, और बिना हिले खड़ा रहा। आई स्टूड स्टिल, मैं बिना हिले खड़ा रहा आश्चर्यचकित होकर। The bananas were laying stream Strewn all around him, और उसके चारों तरफ बच्चों बिखरे पड़े थे केले के छिलके। He stretched out his trunk and reached for one far away from where he was standing. तो बच्चों जहाँ पे वो खड़ा था, ठीक है ना, वहाँ से उस सूंड को आगे बढ़ाया, ठीक है, और उसने काफ़ी दूर पड़े केले को उठाया, ठीक है। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, कह रहे कि that instant the, ऑलराइट, ध्यान दीजिए, ये हमारे कैरी भैया हैं, देखिए ध्यान से समझिए, ये सूंड को उठा लिया है, ठीक, कोई नहीं, आगे ध्यान दीजिए। कह रहा है trunk looked like a black snake, और उसका जो सूंड था बच्चों, ठीक है, वो एक सूंड जो था वो काले सांप के समान दिखाई देता था, ठीक। एंड I realised, और मैं समझ गया, मुझे एहसास हो गया, डैट कि कैरी वाज the thief, कि कैरी ही चोर था। I went to him, pulled him out by the ear and zealously showed my parents that it, it was Kari and not I that had eaten all the fruit these many weeks. Then I scolded him for elephant understand words as well as, ठीक है, as well as children, and I said to him, कह रहा बच्चों कि मुझे एहसास हो गया कि कहीं ना कहीं ये कौन खा रहा है, सारा का सारा काम जो है किया धरा वो कैरी का ही है। मैं उसको कान पकड़ करके डांटते फटकारते हुए अपने माता पिता को दिखाने के लिए ले गया, ठीक है। That I had eaten all the fruit, यानी कि वो सभी फल खा रहा था, जितने सप्तों में फल गायब हुए, जितने हफ्ताओं में फल गायब हुए, वो सारा का सारा काम किसका था, हाथी यानी कि कैरी का था। I scolded him, scolded that means डांटना, फटकार लगाना, तो मैंने उसे डांटा भी, ठीक है ना। For elephants understand words as well as children, जैसे भाई बच्चों को हम डांटते हैं तो बच्चे समझ जाते हैं, ठीक, उसी तरीके से कहीं ना कहीं ये भी था। नेक्स्ट टाइम यानी अगली बार, ठीक है, I see you stealing fruit you will be whipped, कह रहा है कि अगर अगली बार जो है मैंने देख लिया ना तुम्हें चुराते हुए तो मैं तुझे काफ़ी ज़्यादा कोड़े बरसाऊंगा, ठीक है, वेप्ट कोड़े बरसाऊंगा, मारूंगा बहुत, वो ऐसा कह रहा है। He knew that we were all angry with him, यानी कि वो जानता था कि हम सभी लोग उस पर गुस्सा हैं, ठीक है। इवन द सर्वेंट, हालांकि नौकर भी गुस्सा थे भाई, क्यों, क्योंकि पहली बार इल्ज़ाम तो नौकर पे ही लगा था बच्चों, है ना। His pride was no injured, so injured that he never stole another thing from the dining room, और जो है कभी भी जो है अब चोरी नहीं होती थी क्योंकि वो पकड़ा गया था, ठीक है, तो कभी भी जो है सामान नहीं चुराया गया जब ये पकड़ा गया था तब से, ठीक है। आगे कह रहा है and from then on if anybody gave him any fruit he was always, he always squealed as it if to thank them. ध्यान दीजिए, और जब भी ऐसा होता था, यदि उसे कोई फल खाना वगैरह होता था, ठीक है, तो उसे देते थे और वो हमेशा चिल्लाकर उसे धन्यवाद देता था, ठीक है।
किकिया करके या जोर से चिल्ला करके उसे धन्यवाद देता था, जो भी उसे फल देता था खाने को। आगे कह रहा बच्चों, an elephant is willing to be punished for having done wrong. कह रहा है कि यदि कोई भी अगर कैरी गलती करता था, ठीक है ना, तो हमेशा तैयार हो जाता था, रेडी हो जाता था पनिशमेंट के लिए, ठीक है। बट लेकिन इफ़ यू पनिश हिम, यदि आप उसे दंडित कर देते थे, ठीक है, तो without any reason he will remember it and pay you back in your own coin. तो कह रहा बच्चों यदि आप उसे दंडित करेंगे बिना किसी रीजन के तो वो याद रखेगा इसको और आपको ही उसे अपने तरीके से चुकाएगा, ठीक है, यानी आपको भी चोट पहुंचाएगा। इसका सीधा सीधा मतलब ये है, ठीक है। आगे देखिएगा पॉइंट नंबर फर्स्ट कह रहा है Kari is a fast learner, यानी कि कैरी जो है बहुत ही जल्दी सीख जाता है भाई, ठीक है। Point number second, he masters all signals and sound sounds he is taught, यानी कि वह सभी प्रकार के जो सिग्नल है, सिग्नल का मतलब संकेत से है प्यारे बच्चों, ठीक है, संकेत से है, ठीक है। तो यानी वह सभी प्रकार के संकेतों को और साउंड्स यानी आवाज़ों को, ठीक है, उसे सिखाया जाता है और वो बहुत ही जल्दी से सीख जाता है। अगला पॉइंट, there is one lesson, यानी कि यह एक ऐसा कहावत है ऐसा, ठीक है, though that an elephant takes five years to learn, Kari is no exception. ऐसा कहावत है बच्चों कि हाथी को सीखने में पाँच वर्ष लग जाते हैं और कैरी इसका अपवाद नहीं था। क्यों? क्योंकि कैरी भी एक प्रकार से क्या था बच्चों, हाथी का बच्चा है। थोड़ा सा और स्टोरी बचा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। An elephant must be taught when to sit down, यानी एक हाथी को सिखाया जाना चाहिए कि कब बैठना है, ठीक है, व्हेन टू सिट डाउन, कब बैठना है, ऐसा हाथी को मस्ट भी सिखाया जाना चाहिए। व्हेन टू वॉक, और कब टहलना है, कब चलना है। व्हेन टू गो फास्ट, और कब तेज चलना है। And when to go slow, और कब धीरे चलना है। ये सभी प्रकार के जो क्वालिटी है बच्चों, एक हाथी को मस्ट है, सिखाया ही जाना चाहिए। You teach him this things as you teach a child, जैसे आप एक छोटे बच्चों को सिखाते हैं, ठीक है, उसी प्रकार से इसको भी सिखाया जाना चाहिए, ठीक है। आगे देखिएगा, if you say धत and pull him by the ear he will gradually learn to sit down. ध्यान दीजिएगा, कह रहा कि यदि आप उसे कान पकड़कर, ये कान को पकड़कर खींचेंगे, ठीक है ना, तो वह धीरे धीरे बैठना सीख जाएगा, ऐसा कह रहा है, धत की आवाज़ लगाएंगे तो, ठीक है। सिमिलरली इसी प्रकार से if you say, if you say माली, ठीक है, यदि आप कहते हैं माली and pull his trunk forward, और उसके सूंड को आगे खींचते हैं, he will he will gradually learn, तो वह सामान्य रूप से सीख जाएगा। क्या? It is to signal to walk, यह धीरे धीरे आगे बढ़ने का संकेत है। तो कान पकड़ के अगर खींचते हैं तो वो बैठने का संकेत है, सीख जाएगा बैठना, या फिर वो बैठ जाएगा। और अगर हम उसके सूंड को पकड़कर खींचते हैं तो उससे यह पता चलता है कि वह सामने की दिशा में धीरे धीरे आगे बढ़ना सीख जाएगा बच्चों, ठीक है। अगला पॉइंट कह रहा है कि Kari learned Mali after this three lessons, यानी कह रहा है बच्चों कि कैरी जो है इन तीन अध्यायों के बाद आगे धीरे धीरे बढ़ना सीख जाता है, सीख लेता है, ठीक है। आगे कह रहा है बट लेकिन it took him three weeks to learn धत, लेकिन धत को सीखने में, ठीक है, यानी कि बैठने में उसको लगभग नीचे बैठने में उसे अच्छा नहीं लगता था उसको नीचे बैठना, है ना, तो वो इसको सीखने में लगभग कई सप्ताह यानी तीन सप्ताह का समय ले लेता है। He was no good at sitting down, उसको पसंद नहीं रहता है नीचे बैठना। एंड do you know, और आपको पता ही होगा, ठीक है, कि why an elephant should be taught to sit down, कि एक हाथी को नीचे बैठना क्यों सिखाना चाहिए। Because he grows taller and taller than you who take take care of him, so that when he is two or three years. कह रहा बच्चों चूंकि वो इतना ज़्यादा दो या तीन सालों में लंबा हो जाता है कि अगर आप उस पर बैठना चाहें तो अगर आप नीचे वो नहीं बैठता है तो आप उसके पीठ पे नहीं बैठ सकते, इसलिए सिखाना चाहिए उसे नीचे बैठना, ठीक है बच्चों। चलिए आगे ध्यान दीजिएगा, कह रहे कि you can only reach his back with a ladder, ladder that mean सीढ़ी, ठीक है बच्चों। तो यदि अब वो मान लीजिए तीन चार सब वर्ड्स का हो गया तो आप ऐसे नहीं ना चढ़ पाइएगा, तो चढ़ने के लिए सीढ़ी की ज़रूरत होगी, ठीक है। अगर वो नीचे नहीं बैठेगा तो आप सीढ़ी लगा के चढ़ना पड़ेगा, ठीक है। It is therefore better to teach him to sit down by saying that so that you can climb upon his back, for who would want to carry a ladder around all the time. कह रहा है बच्चों कि अगर वो सीख जाएगा, धत कहकर अगर बैठना सीख जाएगा तो हम आसानी से उसके पीठ पे बैठ सकते हैं, ठीक है, चढ़ सकते हैं, है ना। अगर ऐसा नहीं सीख पाएगा तो कौन जो है उसके चारों तरफ सीढ़ी लेकर हमेशा घूमता रहेगा, है ना। ये तो गलत बात है, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो इससे बेहतर है कि वो सीखे, है ना बच्चों। आगे कह रहा है the most difficult thing to teach an elephant is master call. कह रहा है बच्चों कि मालिक की पुकार सिखाना, मास्टर कॉल यानी मालिक की पुकार सिखाना एक हाथी के लिए बहुत ही चुनौती भरा काम होता है बच्चों, ठीक है। ही जनरली यानी सामान्य रूप से आमतौर पर takes five years to learn it properly, लगभग पाँच वर्ष का समय लगता है बच्चों मास्टर कॉल को सीखने के लिए, ठीक है। The master call यानी मालिक की जो पुकार होती है, it is a strange hissing, a howling sound as if a snake and a tiger were fighting each other and you have to make that kind of a noise in his ear. कह रहा है बच्चों कि मालिक की जो विशेष प्रकार की पुकार होती है वो अजीब एक प्रकार की फुसफुसाहट होती है, ठीक है ना, स्ट्रेंज हिशिंग, एक अजीब फुसफुसाहट होती है, ठीक है, जैसे एक आवाज़ होती है, हाउलिंग होती है, जैसे सांप और बाघ जो है, जैसे मानो लिखा ना कि as if a snake and a tiger were fighting each other, जैसे मानो एक सांप और बाघ आपस में लड़ रहे हो, ऐसी आवाज़ होती है, ठीक है। और and you have to make that kind of a noise in his ear, और ऐसी आवाज़ आपको उसके कान में सुनानी होती है, तब ये मास्टर कॉल होता है, ठीक है बच्चों। आगे कह रहे हैं एंड do you know, और आप जानते हैं what you accept expect an elephant to do when you give him the master call, और आप क्या जानते हैं कि इस मालिक की पुकार को करने पर आप हाथी से क्या उपेक्षा कर सकते हैं, ठीक है। If you are lost in the jungle, यदि आप कहीं जंगल में खो जाएं, there is no way out, तो बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है, and everything is black except the stars above, you dare not stay very long anywhere. कह रहे बच्चों यदि आप रास्ते में खो जाएं कहीं जंगल में और ऊपर तारे वगैरह हो, अंधेरा हो, इसके अलावा कुछ न दिखे, ठीक है, the only thing to do then is to give the master call, और तभी ये मास्टर कॉल बहुत ही आवश्यक हो जाता है बच्चों, मालिक की पुकार जिसे सुन करके हाथी आता है और आपको बचाएगा, ठीक है। At once the elephant pulls down the tree in front of him with his trunk, यानी कि हाथी क्या करेगा भाई, सूंड से अपने उखाड़ फेंकेगा अपने सामने के सभी पेड़ों को, आपके लिए रास्ता बनाएगा, आपको बचाएगा। This frightens frightens all the animals away, और इसके डर से सारे जानवर डर कर भाग जाएंगे, क्योंकि पेड़ टूट रहा है तो मतलब सभी जानवर डर के भाग जाएंगे, ठीक है। As the three come tree comes crashing down, और पेड़ क्या हो जाएंगे, टूटने लगेंगे, क्रैश हो जाएंगे, ठीक है। Monkeys wake from their sleep, और बंदर जग जाएंगे अपनी नींद से, ठीक है। Run from branches to branches, और शाखाओं से शाखाओं पर दौड़ लगाने लगेंगे बच्चों, ठीक है। चलिए आप देख सकते हैं ये हाथी है, अगर पेड़ को तोड़ता है तो सारे बंदर नींद से जग जाते हैं, ठीक है, और भगने लगते हैं, सारे जो छोटे मोटे जानवर हैं वो भी भगने लगते हैं, ठीक है। चलिए ध्यान दीजिए, थोड़ा सा है, ख़त्म कर लिए हम लोग। आगे कह रहा है you can see them in the moonlight, यानी कि तुम उन्हें चांदनी रातों में देखो, ठीक है। And you can almost see the steeds running in the all direction below, यानी कि आप देख सकते हैं किसको, स्टेट्स बारह सिंहों को, ठीक है ना, इधर से उधर हर दिशा में भागते रहेंगे, ठीक है। You can hear the growl of the tiger, यानी आप बाघ के दहाड़ने के आवाज़ सुन सकते हैं इन the distance, कुछ दूरी पर, ठीक है ना, आप कहीं दूर बाघ के गुर्राने की आवाज़ सुन सकते हैं। इवन he is frightened, हालांकि वो डरा हुआ है, ठीक है, भयभीत है, क्यों, किससे, हाथी से।
Then the elephant pull down the next three and three next. कह रहा है बच्चों कि वह एक एक करके सभी पेड़ों को उखाड़ देगा, दूसरे सभी पेड़ों को उखाड़ देगा, ठीक है। Soon you will find that he has made a road right through the jungle straight to your house. और बच्चों आप देखेंगे कि जंगल से सीधे आपके घर तक क्या कर देगा बच्चों, हाथी रास्ता बना देगा, है ना बच्चों। तो रहना कमाल का चैप्टर, काफ़ी प्यारा चैप्टर था। मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे से इस चीज़ को समझे होंगे, ठीक है। तो वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, और चैनल पे नए हैं बच्चों तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।